तो आज हम देखेंगे जैकेट का यह पैटन आप इसके जैकेट का यह बना सकते हैं बहुत ही प्यारा यह डिजाइन बनकी तियार होता है यहां पर मैंने एक पैटन बनाया है इस पर जैसे मैंने इसके डबल कुशे इसके स्टार्टिक में लगाए हैं लेकिन अगर आप चब इसको पैटन बनाना स्टार्ट करोगे उसके लिए जैकेट या काडिगन के लिए तो आपनी यहां तक बनाना है उसके बाद आपने यह वाला पैटन इस टार्ट कर देना है तो टोटल 18 वंदों क तो टोटल इसी तरीके से बनता हुआ जाएगा मैंने वीडियो में आपको step by step बताया है फिर भी आपको कोई भी problem होती है आप मुझे comment करना मैं आपको आगे का भी pattern बनाना बताऊंगे और आप इस design में क्या देखना पसंद करेंगे वो मुझे comment करके बताएगा बहुत ही प्यारा ये design के तयार होता है अगर आप चैनल को first time visit कर रहे तो चैनल को subscribe जरूर करें और आप इस design में क्या बनाना चाहते हैं और क्या देखना चाहते हैं वो बताएगा आगे वीडियो आप इस topic पर देखना पसंद करेंगे आप जरूर बताएगे तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं मैंने इसमें step by step आपको सारा कुछ बता दिया है तो प्लीज वीडियो को full watch किजेगा 39 चैन बनाने के बाद यहाँ पर सभी में double crochet बना लिया है जब भी हम कोई project बनाते हैं जो भी प्रोजेक्ट हमारा बनता है वो बॉर्डर से ही start होता है तो यह raw मेरी as a border count होगी तो सबसे पहले हमने क्या कराए इस तरीके से बनाने के बाद देखे मैंने यहाँ पर 3 चैन बन double crochet start करते हैं तो यहां से यह chain है तो हम इस वाले लूप से नहीं start करेंगे यहां से start करेंगे इस चीज का आपने ध्यान रखना है बरना आपका हर raw में एक stitch यहाँ पर increase होता जाएगा इसके बाद हम यहाँ पर देखिए six double crochet बनाएंगे chain को count करते हूँ यानि five हम double crochet है देखिए one two three four five one time और हम बनाएंगे इस तरीके से यह हो गए है six six बनाने के बाद देखिए अब मैं इस तरीके से चैनल लेनी है six double crochet बनाने के बाद वन चैनल लेकर फिर हम इसमें जाकर four double crochet बना लेंगे two three four four double crochet बनाने के बाद देखिए यहाँ पर हमने two skip करे हैं लेकिन अब यहाँ पर हम one skip करेंगे देन उसके बाद हमने फिर से six time double crochet बनाना है six loop से ही बनाना है six one double crochet देखिए one one count करते हुए हमने four हो गए है हमारे five six इस तरीके से six हो गए है अब हमने one और two chain लेनी है और bottom से भी हमने one two ही skip करना है then इसके बाद थर्ड वाली चैन से हमने फिर से यहाँ पर six double crochet बनानी है थ्री देखिए two three four five six इस तरीके से अब हमने six बना ली है हम इस तरीके से one chain का distance लेंगे इस तरी से और one chain लेने के बाद हमने यहाँ पर one skip करनी है next वाली से हमने यहाँ पर जाकर four double crochet बनानी है जो कि हमने अपने पीछे बनाई थी इसी तरीके से हम four double crochet बनाएंगे क्योंकि हमने हम डिजैन की तरब से आ रहे हैं तो हमने one channel skip करी है अब हम border की तरब जाएंगे तो यहाँ पर one chain लेंगे और bottom से one two channel skip करेंगे और यहाँ पर six double crochet बना रहेंगे two three four five six तो guys यहाँ पर मेरी यह design की फिर से हम three चरुनाएंगे यहाँ पर यह मेरी design की first row बनके तयार है कुछ इस तरीके से देखे अभी आपको सही से नहीं समझ में आ रहे होगे तो चलिए अब हम next start करते हैं हमने देखे हर बार यह चीज में आप भी आपको थोड़ा सा यहां तक बना के दिखा दू फिर आपको यह सेम प्रॉसेस करना है हर रो में तो यह हमारा पूरा सेम ही रहेगा देखे यहाँ पर six double crochet इस तरीके से सभी के उपर होके आपने one one time बनाना है देखे यहाँ पर यह चैनल लेंगे इस तरीके से और यह जो four double crochet बनाए थे इनके middle से इस तरीके से फिर से हमने four double crochet बनाना है two either two ःदर छोड़ के हमने four double crochet इसमें बना लेना है इस तरीके से देखिए तो यह इतना जो पार्ट है वो मेरा इस तरीके से ही चलेगा अब क्या करना है आपने इस फिर से हम टू चैनल लेंगे और टू चैनल लेने के वाज यह जो हमारा यह वाला जो टू चैनल का स्पेस था इसमें हमने नाइन डबल कोश्या बनानी है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 डबल कोश्या मेरी देखिए हो गई है यह अब यहां से फिर से हम टू चैनल लेंगे 2 चैनल लेने के बाद हमने हमारे पास यह जो 6 डबल कोश्या है इस वाले डबल कोश्या पर हम इस तरीके से यहां पर 1 डबल कोश्या बना देंगे one chain लेकर यह जो four double crochet हैं इसके middle से हमने four double crochet बनाने हैं और same इस प्रोसेश को हमने same करना है देखे तो मैं इसको बना के दिखाती हूँ तो देखे मैंने इस तरीके से बनाने के बाद इसको इतना भी बना लिया है अपनी round को पलट के क्योंकि इतना हमारा ये सेम बनेगा तो इसको मैं बार बार आपको repeat नहीं करवाऊंगे वन चैन बनाने के बाद देखिए अब हमने जो हमारा वन डबल कोश्या था इसके उपर हमने टू डबल कोश्या बनाना है यहाँ पर टू डबल कोशया बन जाएगा अब क्या करेंगे हमारे पास जो 9 डबल कोशय थे इसको हम 7 बनाएंगे तो 1 स्क्रिप इधर से करेंगे तो यहाँ पर हमने 7 डबल कोशया बनाना है एक छोड़ दिया दूसरे से हम बना रहे हैं तो यहाँ पर देखे 2, 3, इस तरीके से 7 double koshya यहाँ पर बनाएंगे, तो देखे इस तरीके से मैंने 7 double koshya बना लिये हैं, इसी तरीके से हमने इधर की तरब भी बनाना है, 1 chain, 2 double koshya, 1 chain के बाद यह pattern, फिर 6 double koshya, उसके बाद मैं फिर से आपको यहाँ पर 6 double koshya, 4 का pattern बना क के दिखाती हूं, तो देखे मैंने इस तरीके से इसको हमारे design की 3rd row को भी मैंने इस तरीके से complete करके और यहाँ पर इतना इसको बना लिया है, 1 chain लेने के बाद अब जो हमारी देखे, इसमें हमारा कम होता जाएगा, यह side के जो pattern है, यह हमारे बढ़ते जाएंगे, तो हमने दिखान रखेगा हमने इधर की तरफ से increase नहीं करना है, इधर की तरफ increase करना है, 1 chain लेंगे इस तरीके से, 1 chain लेने के बाद हमारे पास यह 7 है, अब हम यहाँ पर 5 बनाएंगे, तो 1 skip करने के बाद हम यहाँ पर 5 बेवल कोश्या बना लेते हैं, 1, 2, 3, 4, और यहाँ पर 5, तो यह मेरे 5 हो गए हैं, इस तरीके से, 1 chain लेंगे, अब हमारा देखिए, हमें design की तरफ ही increase करना है, तो 1st वाले में हम 2 टाइम डबल कोश्या बनाएंगे, 1, 2, इस तरीके से, और लास्ट वाले में 1 टाइम बनाएंगे, हमें border की, यानि side की तरफ नहीं करना है, 1 chain बनाकर हम अपने इस pattern को repeat करेंगे, same process के साथ, तो देखिए, इस तरीके से design दिख रहा है, तो देखिए, हम round number 5 पर आ गए हैं, इस तरीके से pattern repeat कर लिया है, मैंने 1 chain लेंगे, अब फिर से हमारे 3 double crochet है, 3 पर पहले हम 3 double crochet ही बनाएंगे, क्योंकि हमें इधर से last वाले में increase करना होता ह है, और दर से first वाले में, अब यह जो थर्ड वाला double crochet है, इसको हम two time यहाँ पर one time इसमें increase करेंगे, तो यह गरा four हो जाएंगे, और यहाँ पर one chain लेने के बाद, अब यह जो हमारे five double crochet हैं, अब हमने इन में three double crochet बनाना है, तो यहाँ पर देखिए, one, two, three, यहाँ पर three मेरे double crochet हो गए है, one chain लेकर, फिर से अब हम first वाले double crochet के उपर ही हमें इस तरीके से increase कर देंगे, one और two, यानि one increase कर दिया है, one हम repeat वाला है, और इसको हमने इस तरीके से three time यहाँ है, तो यह मेरा four double crochet है, यहाँ पर हो गए है, तो इस तरीके से मेरा pattern दिखाई दे रहा है, तो हम pattern क यहाँ पर भी इसको इस तरीके से बना के, फिर आपको दिखाते हैं, तो देखे हम round number six पर यहाँ पर आ गए है, repeat pattern भी मैंने complete कर लिया है, अब यह जो four है, सभी पर हम एक एक बार double crochet बनाएंगे, और fourth वाले में जाकर हम two time बनाएंगे, यानि three time हम one one double crochet बनाएंगे, और fourth व हमारे पास यहाँ three double crochet हैं, तो हम यहाँ पर एक बार double crochet बनाएंगे, इस तरीके से, one chain लेंगे, और फिर से हमने देखे, first वाले पर हम two time double crochet बनाएंगे, इस तरीके से, one और two double crochet बनाएंगे, और यहाँ पर जो four double, three double crochet हैं, इन पर हम three double crochet ही बनाएंगे, इस तरीके से, तो कु इस तरीके से मैंने यहां से इस टार्ट कर दिया अपने इस रो को तो टोटल यह जो डिजाइन है वो 7 रो का डिजाइन है और जैसे के मैंने आपको पहले भी बता दिया था मैंने यह दोनों तरफ जो चैन डबल कुशी रखे हैं यह जब आप डिजाइन को रिपीट करोगे तो आपने इस वाले जो चैन है इसके बाद हमारी यह वाले डिजाइन यहां पर continue हो जाएगी अगर आप चाहते हैं तो मैं आपको बर्दाओंगी बनाकर तो यहां पर इस तरीके से आपकी यह जो डिजाइन है वो आप इस तरीके से देख सकते हैं इस तरीके से यह जो 4 का पेटन है इसके बाद डायरेक्ट आपकी यहां से स्टार्ट हो जाएगी तो मैंAI आपको इसको बना के फिर दिखाती हूं दो यह डेजाइन के पैटन बनने के बाद किस तरीकी का डेजाइन आपको तो देखिए यहां पर मैंने इसके दो पैटन बना के तयार किए हैं दो पैटन कुछ इस तरीके से लग रहा हैं देखिए और यह टोटल रिपीटिट पैटन है अगर हम इसके फिनिशिंग की बाद करें तो इतना टोटल यह इतना डिजाइन हमारा वह करेगा तो यहां काउं चैन का यह पूरा इतना वड़ा टोटल डिजाइन है यही डिजाइन हमारा आगी की तरह रिपीट होता है अगर हम पूरा इसको कार्डिगन में बनाते हैं तो हम इधर वाली पत्टी बनाएंगे क्योंकि यह बॉडर की पत्टी बनेगी यह हमारी डिस्टैंस के लिए पत् खालिट मुझे रचिए परश्णल के प्रश्णल फ्रेजएन मुझे बहुत प्यारा लगता है एक तो इस नियुड़ीर बीर करने खंबी अबिदे और ब्राग न की पेठर बन के यार होगा और यह बीडियो के साथ जब तर के लिए अपना ध्यान रखेंगा थैंक्स Ideal य